दिल्ली में बिजेपी ने दिल्ली सरकार की उस रेरा अधिसूचना की निंदा की है जिसके कारण दिल्ली में संपत्ती पंजिकरन रूप दिया गया है बिजेपी ने आरोप लगाया है कि रेरा दिल्ली सरकार की अधिसूचना से दिल्ली में रियल एस्टेट आवसिय और वानेजिक के व्यापार को पूरी तरह से नश्ट कर देगी और व्यक्तिगत संपत्ति मालिकों के हितों को भी नुकसान पहुचाएगी राज्थानी दिल्ली में रेरा की तरफ से एक आदेश चारी किया गया है जिसके तहट पचास वर्ग मेटर में बननी वाली इमारत का दाइरा सीमित कर दिया गया जिससे सेकडो कच्ची कॉलनीक पर असर पड़ा है इस मुद्दे को लेकर अब बीजिपी ने केजरिवल सरकार पर हमला बोला है बीजिपी ने कहा कि संपत्ति खरीदारों के हितों की रक्षा के लिए मानिन ये सर्वोच्य न्यालने की चिंता का दुरुप्योग करते हुए दिली सरकार एक रेरा अधिसूच न लाई है जिस 50 मीटर के प्लॉट पर केवल तीन मंजल का निर्माण या विक्री की जा सकती है जबकि दिली में 50 मीटर तक के छोटे प्लॉटों की भरमार है जिन में चार से पांच अवास एकाईयां है उसमें सरकार ने जो कहा है कि 50 मीटर तर तीन इकाईयां होंगी लेकिन जो पहले से संपती बनी हुई है उस पर किसी पर चार है किसी पर पांच है तो उन लोगों के समस्या है दुसरी की सरकार को यह असपस्ट करना चाहिए कि यह नीमा पप से लागो कर रहा है आप यह अधिसुचना जब से जारी किये हैं 20 से या उसके पहले से तो यह कुल मिला जुला करके दिल्ली और उन अनाधिक्रित कालोनियों में जिसको चारी काई का मकान बनाना होगा पां दिनीश प्रताप सिंग ने कहा कि दिल्ली में लाखो इकाईयों वाली 1671 अने दिक्रित कालोनिया है जा आज तक कोई भवन योजना सुविक्रित नहीं की गई और इसलिए कोई यह नहीं समझ पा रहा है कि इन शेत्रों में संपत्ति बिग्री खरीत कैसे होगी उन्होंने क वाहा के साधेश के बाद आम जंदा बेहत परिशानी जेल रही है को कोई भी नीर्णे करना चाहिए तो सूच समझ करके फैसला लेना चाहिए और फैसला नहीं लेने से अनाधिकृत कालोनी के जो जिनके नाम पर पलोट है जो मालिकाना हक है वो परभावित होगा और वो समस्या में घिरेंगे और दिली अनाधिकृत कालोनीयों का बहुत बड का आदमी 50 से 200 मीटर के फ्लैट का विकल चुनता है कि जिर्वाल सरकार रेरा अधिसूचना इन आवासों को प्रतिबंदित करती है लेकिन 200 से 3750 मीटर तक के अमीर आदमी के बुखंटों पर भड़ी हुई F.A.R. और आवास इकायों की अनुमति देती है प्रणिशर्मा ट तो अली उस तेले